हेलो फ्रेंड्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। दोस्तों hindi English daily dose class 41 हम कवर करके चलेंगे, जो आपके राजस्थान हाईकोर्ट LDC के लिए रामबाण रहने वाली है। आज हमारी 41 क्लास है, इससे पहले 40 क्लास हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो जो मैंने अभी तक आपको कंप्लीट करवा दिया, जो कवर करवा दिया, उसको आप अच्छे से देखें, उसको अच्छे से कवर करें, क्योंकि 40 क्लासेस का मतलब होता है कि अच्छा खासा आपका एक कोर्स कंप्लीट हो चुका है, उनको आप रेगुलर बेस पे कवर करें। काफ़ी स्टूडेंट के कमेंट आएंगे सर आप आगे वाली क्लास लगाओ। मैं आपको यही बोलूँगा कि जितनी क्लास हो चुकी है उनको आप अच्छे से कवर करें। जब सब कुछ पढ़ के आगे बढ़ोगे उसी में मज़ा है, उसमें फ़ायदा है, तो उनको अच्छे से कवर करें। 41वीं क्लास है, कोशिश करूँगा आगे आपकी क्लासेज रेगुलर रख सकूँ। बीच में तबीयत ख़राब होने के कारण नहीं रख सका था, अब हम क्लासेज रेगुलर रखेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले पर्यायवाची शब्दों की बात करते हैं। काफ़ी पर्यायवाची शब्द मैं आपको करवा चुका हूँ। DENIL CLASSES की App पर पर्यायवाची शब्दों की मैराथन क्लास भी हमने लगा दी, वहाँ पर्यायवाची शब्द करवा दिए। तो जो जो मैं करवा रहा हूँ उनको अच्छे से आप कवर करें, थोड़ा उन पे ध्यान दें, अच्छे से लें। देखो मैं कई स्टूडेंट को पूछता हूँ, जैसे मेरे सामने भी आते हैं, उनको बोलता हूँ कि आप चलो कमल के पर्यायवाची शब्द बताओ। सर ऐसे नहीं बता सकते, लिख देंगे, सर दो तीन ही याद है। देखो यहाँ आपके दिक्कत होगी एग्जाम में, जब आपको कोई कुछ बोले आग के पर्यायवाची शब्द बताओ, हाथों हाथ आपको आना चाहिए। जब हाथों हाथ आपके उत्तर आएगा तभी आप एग्जाम में सेलेक्ट होगे, सिलेक्शन लोगे। तो आप कोशिश किया करें कि जिन चीज़ों को याद करें अच्छे से याद करें, और आपको इतना अच्छा आना चाहिए कि आपके जितना अच्छा कोई नहीं बता सके। अच्छे से ढंग से आपको इन सबको पढ़ना है, अच्छे से कवर करना है। 5 पर्यायवाची शब्द हम देखते हैं। आंधी की बात करें, आंधी, आंधी को महावात बोलते हैं। महावत नहीं कर देना है, महावात बोलते हैं। आंधी को हम महावात बोलते हैं। चक्रवात बोल सकते हैं, आंधी को चक्रवात बोल सकते हैं। प्रभंजन बोल सकते हैं, प्रभंजन भी बोला जा सकता है। अंधड़ बोल सकते हैं, तूफान बोल सकते हैं और झंझा हम बोल सकते हैं। तो महावात बोला जा सकता है, चक्रवात बोला जा सकता है। महावात है ये ध्यान देना, महावात, चक्रवात बोल सकते हैं, प्रभंजन बोला जा सकता है, तूफान बोला जा सकता है, झंझा भी बोला जा सकता है, झंझा हम बोल सकते हैं, अंधड़ हम बोल सकते हैं, अंधड़ भी बोला जा सकता है, झंझा बोल सकते हैं, तूफान बोल सकते हैं। तो आंधी की बात करेंगे, महावात, चक्रवात, प्रभंजन, अंधड़, तूफान, झंझा। याद कैसे करोगे? अभी मेरे साथ साथ सुन रहे हो, वापस क्लास रिपीट करोगे और उसके बाद में इन सबको लिखोगे। टाइम लगेगा लेकिन जो सीखोगे वो दी बेस्ट सीखोगे, माइंड में अच्छे से वो फिट होगा आपके।
अबोध की बात करें, ये तो अबोध है, नासमझ है, नादान है, दुर्बोध बोल सकते हैं। तो अबोध की बात करेंगे, नासमझ है, नादान है, दुर्बोध बोल सकते हैं। बोध रहित है, बोध रहित बोल सकते हैं, निर्बोध बोल सकते हैं और मासूम बोला जा सकता है। तो अबोध नासमझ है, नादान है, दुर्बोध, बोध रहित, निर्बोध और मासूम हो जाएगा। आज्ञा देना, उसको आज्ञा दे दी गई है, आदेश दे दिया गया है, अनुमति दे दी गई है, आज्ञा दे दी, आदेश दे दिया, अनुमति दे दी, निर्देश दे दिया गया है, निर्देश बोल सकते हैं, इजाजत बोला जा सकता है, इजाजत बोला जा सकता है। तो किसी को आज्ञा देना, आदेश देना, अनुमति देना, निर्देश देना आदि हम बोल सकते हैं, इजाजत बोला जा सकता है। आश्रम, आश्रम क्या होता है? तपोभूमि होता है, तो तपोभूमि बोल सकते हैं। ज्ञानार्जन भूमि बोल सकते हैं, जहां हम ज्ञान अर्जन करते हैं, ज्ञान अर्जन करने की भूमि, तो ज्ञानार्जन भूमि बोल सकते हैं। पावन भूमि बोल सकते हैं, तपोभूमि बोल सकते हैं, तपोवन बोल सकते हैं। तो तपोभूमि हो सकता है, तपोवन बोला जा सकता है, ज्ञानार्जन हम बोल सकते हैं, ज्ञानार्जन भूमि कहलाएगी और पावन भूमि कहलाएगी। तपोभूमि, पावन भूमि, तपोवन, ज्ञानार्जन भूमि कह सकते हैं। अधम, निकृष्ट, अधम क्या है? निकृष्ट है, पतित बोल सकते हैं, पतित बोला जा सकता है, नीच बोल सकते हैं, निम्न बोल सकते हैं, भ्रष्ट बोल सकते हैं। तो अधम निकृष्ट हो जाएगा, अधम को निकृष्ट बोल सकते हैं, पतित बोल सकते हैं, नीच बोल सकते हैं, निम्न बोल सकते हैं और भ्रष्ट बोला जा सकता है। देखो एक चीज बताता हूं, पर्यायवाची शब्द जब तक आपको, जैसे मान लो आपके साथ कोई भी तैयारी कर रहा है, आपको बोलेगा कि जंगल के पर्यायवाची शब्द बता, अरण्य, विपिन, कानन, कांतार, अटवी, जब तक इस तरह से नहीं बोलोगे तब तक बात नहीं बनेगी, मज़ा नहीं आएगा। हाथों हाथ जब तक उत्तर नहीं आएगा गड़बड़ है। जब कोई भी आपको कोई भी नाम बोल दिया, हाथों हाथ उसके पर्यायवाची शब्द बता रहे हो, गाय, गो गौ गया धेनु सुरभि गोरी पेशवरी, इस तरह से जब चलेगा तब मजा आएगा और तब सिलेक्शन ले जाओगे। चीज़ों को ऐसे याद करो कि आपसे अच्छा कोई नहीं याद कर सकता। सब बोले यार पर्यायवाची शब्द सुनने हैं, उससे सुनो, वो बताएगा। इस तरह से आपको पढ़ना है, परफेक्ट एकदम होना है आपको। जब पर्यायवाची शब्द याद करो तो ऐसे याद करो कि आप इसमें दी बेस्ट हो, संधि आप दी बेस्ट हो, तब जाके श्योर सिलेक्शन हो जाता है।
विलोम शब्दों की बात करते हैं। 10-10 विलोम शब्द हम देखते हैं। 40 क्लास कंप्लीट हो चुकी है, 300 से ज़्यादा विलोम शब्द करवा चुका हूं और जल्द ही विलोम शब्द की मैराथन क्लास आप DENIL CLASSES की App पर देख सकते हो। तो 10 विलोम शब्द देखते हैं। पश्चात का पूर्व होता है, पश्चात का पूर्व, पश्चात पूर्व हो जाएगा, तो पश्चात का पूर्व शब्द बोलना है, साथ साथ विलोम शब्द बोलना है। पश्चात का पूर्व हो जाएगा। पुष्ट, ऐसे बोलते हैं ना हष्ट पुष्ट एकदम, तो पुष्ट का क्षीण हो जाएगा, अपुष्ट हो जाएगा। पुष्ट का क्षीण हो जाएगा, अपुष्ट हो जाएगा। क्षीण बोल सकते हैं, अपुष्ट बोल सकते हैं। भावी, भावी का अतीत हो जाएगा। अति प्लस इत क्या बन गया? अतीत। अति प्लस इत, ई प्लस ई बड़ी ई बना दी, दीर्घ स्वर संधि बना दिया, अतीत बन गया। तो अति मतलब, अति का मतलब होता है दूर, प्लस इत है जो दूर है, क्या बोलेंगे? अतीत बोलेंगे। तो आपको ध्यान रखना है, भावी का अतीत हो जाएगा। विरल का सघन हो जाएगा। विरल है तो सघन है, घना है, विरल का सघन हो जाएगा। वृद्धिकरण का संक्षेपण हो जाएगा। एक तो उसमें वृद्धि करना, उसका संक्षेपण हो जाएगा, तो वृद्धिकरण का संक्षेपण हो जाएगा, वृद्धिकरण संक्षेपण हो जाएगा। शिरोमणि चरण धूलि हो जाएगा। शिरोमणि का चरण धूलि होगा। शिरोमणि चरण धूलि, शिरोमणि का चरण धूलि हो जाएगा। संयुक्त का वियुक्त हो जाएगा। संयुक्त का वियुक्त हो जाएगा। संयुक्त का वियुक्त हो जाएगा। सुगम दुर्गम, सुगम दुर्गम होगा। सुगम का दुर्गम होगा। स्वार्थ परमार्थ, कोई काम स्वार्थ के लिए करता है, कोई परमार्थ के लिए करता है, तो स्वार्थ का परमार्थ हो जाएगा। स्वार्थ परमार्थ। धारण, धारण करना और परित्याग हो जाएगा, तो धारण का परित्याग हो जाएगा। 10 विलोम शब्द देखे, मैं शब्द बोल रहा हूं आपको उसका विलोम शब्द बोलना है। पश्चात का पूर्व हो जाएगा, पश्चात का पूर्व हो जाएगा। पुष्ट का, पुष्ट का क्षीण हो जाएगा, अपुष्ट बोल सकते हैं। भावी अतीत, भावी का अतीत। विरल सघन, विरल सघन। वृद्धिकरण संक्षेपण होगा, वृद्धिकरण का संक्षेपण होगा। शिरोमणि शिरोमणि अच्छा विलोम शब्द बनता है, शिरोमणि का चरण धूलि हो जाएगा, शिरोमणि चरण धूलि हो जाएगा। संयुक्त का वियुक्त हो जाएगा, संयुक्त का वियुक्त हो जाएगा। सुगम दुर्गम, सुगम का दुर्गम। स्वार्थ परमार्थ हो जाएगा, स्वार्थ का परमार्थ हो जाएगा। और धारण का परित्याग हो जाएगा, धारण को हम परित्याग बोलेंगे। अब हिंदी के वाक्यांश के एक शब्दों की बात करते हैं। पांच हिंदी के वाक्यांश के एक शब्द हम देखते हैं। पिछली बार भी आपके काफ़ी सारे वाक्यांश के एक शब्द आए थे, काफ़ी आसान होते हैं। चीज़ें सारी ही आसान होती हैं, पढ़ना तरीके से हैं। जो अच्छे लेवल से पढ़ेगा, तरीके से पढ़ेगा, टाइम देगा, उसके लिए सब आसान है। और आप इनको जल्दबाजी में पढ़ोगे, वीडियो देख रहे हो, आगे निकाल रहे हो, देखे जा रहे हो, तब कुछ नहीं होगा। थोड़ा समय देना पड़ता है, समय दोगे सारा सब कुछ अच्छा होगा। आदि से लेकर अंत तक उसे हम आद्युपांत कहते हैं। आदि से लेकर अंत तक आद्युपांत कहलाता है। आदि से लेकर अंत तक क्या कहलाता है? आद्युपांत कहलाता है, आद्युपांत कहेंगे। दो दिशाओं के बीच की दिशा उपदिशा कहलाता है। दो दिशा हैं, उनके बीच की दिशा उपदिशा, तो दो दिशाओं के बीच की दिशा उपदिशा कहलाता है। जिसका संबंध अर्थ या धन से हो, जिसका संबंध अर्थ से धन से हो, आर्थिक कहलाता है, उसे हम आर्थिक कहेंगे। जिस स्त्री की बोली कठोर हो उसे हम कर्कशा कहेंगे। जिस स्त्री की बोली कठोर हो कर्कशा कहलाता है। क्या बोलेंगे? कर्कशा बोलेंगे। लंबे समय तक जीने वाला चिरंजीवी, मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना से याद रख लेना, लंबे समय तक चलने वाला चिरंजीवी कहलाता है। पांच देखे, आपको बताना है, मैं शब्द बोलूंगा, आपको बताना है किसका है। आद्युपांत, आद्युपांत क्या है? आदि से लेकर अंत तक क्या कहलाएगा? आद्युपांत कहलाएगा। तो आदि से लेकर अंत तक आद्युपांत हो जाएगा। उपदिशा, दो दिशाओं के बीच की दिशा क्या कहलाएगा? उपदिशा। देखो अभी आपको कहीं नहीं देखना, जो मैं बोल रहा हूं उस पर फोकस करना, आंख बंद कर लो, उस पर फोकस करो और कोशिश करो बोलने की कि आपको आता है नहीं आता, इससे काफ़ी सीखोगे। आर्थिक की बात की थी हमने, आर्थिक किसे कहेंगे? जिसका संबंध अर्थ या धन से हो उसे आर्थिक हम कहते हैं। और कर्कशा क्या था? कर्कशा, जिस स्त्री की बोली कठोर हो वह कर्कशा कहलाता है। जिस स्त्री की बोली कठोर हो कर्कशा कहलाता है।
चिरंजीवी, चिरंजीवी क्या था? लंबे समय तक जीने वाला क्या कहलाता है? चिरंजीवी कहलाता है। लंबे समय तक जीने वाला चिरंजीवी कहलाता है। अब देखो वाक्यांश के एक शब्द हमने पहले भी काफ़ी कवर किए हैं, जो पहले कवर किए हैं इम्पोर्टेंट हैं सारे, अभी भी इम्पोर्टेंट है, तो ये नहीं है कि आप उनको भूल जाओ आगे के याद करते रहो, उनको भी आपको अच्छे से देखना है। दो तीन में आपको पूछता हूँ, आपका पता लग जाएगा। ईमानदारी से आपको आंसर देना है। किसी काम के बार बार करने की तीव्र इच्छा क्या कहलाता है? किसी काम के बार बार करने की तीव्र इच्छा क्या कहलाता है, क्या कहते हैं उससे? पहले कर चुके हैं हम। देखो ये मैं इसलिए भी करवा रहा हूँ, स्टूडेंट कमेंट करते सर आगे की क्लास लाओ आगे की, पहले जो करवा चुका हूँ उनको अच्छे से कर लो आप, वो ज़्यादा ज़रूरी है, उसके बाद में आगे बढ़ो, पुराना करोगे नहीं आगे बढ़ोगे दिक्कत होगी। किसी काम के बार बार करने की तीव्र इच्छा क्या कहलाता है? अभीप्सा कहलाता है। क्या कहलाता है? अभीप्सा उसे हम कहते हैं। ऐसे ही जिसे सूंघा जा सके क्या कहते हैं? जिसे सूंघा जा सके उसको क्या कहते हैं बताओ? जिसे सूंघा जा सके करवा चुका हूं, उसे हम आग्रेय कहते हैं। जिसे सूंघा जा सके आग्रेय कहलाता है। और अंतिम है सांसारिक वस्तुओं को प्राप्त करने की इच्छा क्या कहलाता है? इसका तो सबको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है, कहीं नहीं देखना, आता है तो आंसर दो, नहीं आता तो बोल दो सर नहीं आता। सांसारिक वस्तुओं को प्राप्त करने की इच्छा क्या कहलाता है? कमेंट बॉक्स में आपको उत्तर देना है। इससे यह भी पता लगता है कि आप क्लास कितने अच्छे से देखते हो। देखो जितने कमेंट आएंगे उनका ये मतलब हो गया कि ये वो स्टूडेंट हैं, सिलेक्शन वाले स्टूडेंट है जो अच्छे से क्लास देखते हैं, सारा सब कुछ अच्छे से कवर करते हैं। तो सबको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। मुहावरे और लोकोक्तियों की बात करते हैं, डेली डेली पाँच पाँच हम मुहावरे लोकोक्तियाँ कवर करते हैं। किसी को हम आड़े हाथों लेना, आड़े हाथों लेना मतलब कोई जो गलती करे उसकी ढंग से खिंचाई करना, उसे क्या बोलेंगे? आड़े हाथों लेना। जैसे हमारे घर वाले क्या करते हैं, हम कोई गलती करते हैं तो हमको ढंग से सुनाते हैं, वो आड़े हाथों लेते हैं, मतलब ढंग से हमारी खिंचाई करते हैं। तो आड़े हाथों लेना, उसके अच्छे से गलती करने पर खिंचाई करना। ओस पड़ जाना, शर्मसार हो जाना। ओस पड़ जाना का मतलब हो जाता है कि शर्मसार हो जाना, उसके तो ओस पड़ गई है, शर्मसार हो गया है, तो ओस पड़ जाना, शर्मसार हो जाना।
उड़ती चिड़िया पहचानना, ऐसे आपने सुना होगा जैसे कई कई लोग बोलते हैं ना, मैं तो उड़ती चिड़ी के पाँख गिन देता हूँ। उसका मतलब क्या होता है? मतलब मैं तो सब कुछ जानता हूँ, कोई थोड़ा सा भी हिंट दे दे इतने में तो मैं सब बता देता हूँ। तो उड़ती चिड़िया पहचानना, थोड़े इशारे से ही सब कुछ रहस्य जान लेना। तो कई कई बोलते हैं ना, जैसे ये उड़ती चिड़िया इसकी पंख गिन देता हूँ, मतलब मैं थोड़ा सा भी ऐसे हिंट मिल जाता है सारी चीज़ें बता देता हूँ। तो मतलब खुद को बहुत ज़्यादा टैलेंटेड लोग जो होते ही हैं वो बोलते हैं। तो मतलब थोड़े इशारे से ही सब कुछ रहस्य जान लेना। पकाई खीर पर हो गई दलिया, पकाई खीर पर हो गई दलिया, भाग्य साथ न देना। खीर पकाई लेकिन दलिया हो गई, भाग्य साथ नहीं दिया। काम तो अच्छा किया सारा सब कुछ, लेकिन काम खराब हो गया, भाग्य साथ ना देना। भूखे भजन न होए गोपाला, भूखे रहने पर कोई काम नहीं हो सकता। जैसे हम कोई भी काम करते हैं, जैसे तो हम काम कर रहे हैं, बीच में मम्मी की आवाज़ आती है तो बेटा खाना तो खा ले। क्यों? क्योंकि भूखे रहेंगे कोई काम ढंग से नहीं होगा, सारे काम गड़बड़ी होंगे। तो भूखे भजन न होए गोपाला, कुछ खा लेना चाहिए, उससे अच्छा रहता है। देखो मुहावरे लोकोक्तियाँ भी डेली करवा रहा हूँ आपको, थोड़ा थोड़ा हिंट दे देता हूँ, तरीका दे देता हूँ, उससे आप समझ जाओ चीज़ों को। तो ये जो डेली चीज़ें हो रही हैं उनको अच्छे से कवर, 40 क्लास का मतलब बहुत अच्छा खासा हमारा हिंदी इंग्लिश कवर हो जाता है, उनको अच्छे से कवर करो। अब जैसे हेल्थ अच्छी हो गई, सारी चीज़ें और अच्छे से कर लेंगे, जितना करवा दिया उसको आप अच्छे से करो। शब्द शुद्धि की बात करते हैं। देखो शब्द शुद्धि में मैंने आपको एक चीज़ बताई है, कई बार बताई है, लिखो, लिख लिख कर प्रैक्टिस करो। कई शब्द हैं बार बार रिपीट होते हैं, जैसे श्रृंगार कई बार आ गया, दवाइयाँ कई बार आ गया, आशीर्वाद कई बार आ गया। इनको कैसे लिखते हैं, बार बार प्रैक्टिस करो। ये शब्द मैं आपको बार बार करवाता हूँ। तो शब्द शुद्धि तभी सीखोगे जब चीज़ों को अच्छे से समझोगे, अच्छे से कवर करोगे। जैसे निस्सहाय लिखा हुआ है, निस्सहाय शुद्ध कैसे लिखेंगे? निस्सहाय उसे हम लिखेंगे, शुद्ध निस्सहाय लिखा जाएगा, तो ध्यान देना। ऐसे नेतृत्व, नेत्र, नेतृत्व होता है वो, उसे हम नेतृत्व कहते हैं। तो इन शब्दों को जब हम लिख लिख के प्रैक्टिस करते हैं तब अच्छा सीखते हैं। नेतृत्व उसे हम कहते हैं। परलौकिक नहीं होता, पारलौकिक होता है। पारलौकिक कहते हैं अन्य लोक का, पारलौकिक होता है वो। क्या बोलेंगे? पारलौकिक बोलेंगे, दो मात्राएं आएंगी। पिशाच, पिशाच नहीं होता, पिशाच होता है। पिशाच नहीं होता, पिशाच होता है, श आएगा, पिशाच हम बोलेंगे। क्या बोलेंगे? पिशाच हम बोलेंगे। जैसे कई कई स्टूडेंट होते हैं स और श सेम होता है, तो ये स पिशाच होगा, पिशाच नहीं है। यहाँ मैं बोल रहा हूँ पिशाच, सरल वाला से, ये है पिशाच। क्या है? पिशाच इसे हम बोलेंगे।
प्रकरण, प्रकरण होता है, वो प्रकरण होता है, क्या बोलेंगे? प्रकरण उसे हम बोलेंगे। तो निस्सहाय, नेतृत्व, पारलौकिक, पिशाच, प्रकरण, सारे शब्दों को लिख लिख कर आप प्रैक्टिस करो, अच्छे से सीखोगे। शब्द युगम की बात कर लेते हैं। शब्द युगम भी हम शुरू कर चुके हैं, तो शब्द युगम अच्छे से देख लेते हैं। अवधि, अवधि का मतलब समय सीमा होती है। जैसे बोलते हैं ना, इतनी अवधि में मेरे पैसे लौटा देना, इतनी तेरे को समय सीमा दे दी, इसमें मेरे पैसे लौटा देना, तो अवधि का मतलब समय सीमा हो गया। एक होता है अवधि, जो हिंदी की एक बोली को बोलते हैं, उसे हम अवधि बोलेंगे, ई की बड़ी मात्रा आती है, अवधि कहलाता है। इनको भी लिख लिख कर प्रैक्टिस करना है, छोटी मात्रा बड़ी मात्रा, देखो मात्रा में कितना डिफरेंस आ जाता है। तो हिंदी लगती तो आसान है कि हम कवर कर लेंगे, लेकिन जो स्टूडेंट अच्छे से कवर कर रहा होता है उसको पता है बाधाएं किसके आती हैं जो मार्ग पर चलता रहता है। सोने से, घर बैठे रहने से कभी किसी के कोई बाधा नहीं आती, जीवन अच्छा गुजरता है, मज़े रहते हैं उसके। कोई कुछ कह रहा है इस इधर से सोना उधर से निकाल दिया, बाधाएं उसी के ही आते हैं जो प्रयास करता है। प्रयास करोगे बाधाएं भी आएगी और उनको पार भी पालोगे, नौकरी भी लग जाओगे। इंदु, इंदु चंद्रमा को बोलते हैं, कई बार बताता हूँ, राकेश, राकापति, शशि, शशांक, मयंक, इंदु, कलानिधि, कलानिधि भी बोलते हैं, सुधांशु बोलते हैं, हिमांशु बोलते हैं, रजनी कर बोलते हैं, निशा कर बोलते हैं। तो कई बार बताता हूँ, जैसे मैं बोलूँ वैसे आप बोलो, चीज़ों को और अच्छे से सीखोगे। और इंदुर चूहा होता है, तो इंदु चंद्रमा, इंदुर चूहा हो जाएगा। उपल पत्थर होता है, पहले बताया हुआ पर्यायवाची शब्द में उपल पत्थर होता है, उपल पत्थर होता है, अशम भी होता है, पत्थर को हम अशम भी बोलते हैं, पाषाण भी बोलते हैं, शिला भी बोलते हैं, ग्रावा भी बोलते हैं, तो ये भी ध्यान रखने हैं आपको। और उत्पल कमल होता है, कमल तो हम कितनी बार बोलते हैं, सरोज जलज पंकज नीरज राजीव अरविंद इंदिवर नलिन उत्पल, तो उत्पल भी होता है। सारंग शतपत्र पदम कंज अब्ज पुंडरीक वारिज कोकनद शतदल सरसिज कमल के होते हैं। कपीश, जय कपीश तिहुलोक उजागर, कपिल कपीश हनुमान जी को हम बोलते हैं, कपीश बोलते हैं, जो कपि के ईश हैं, कपि बंदर को बोलते हैं, कपि बंदर, मरकट वानर शाखा मृग हम बंदर को बोलते हैं। तो कपीश, कपीश किसको बोलेंगे? हनुमान जी, सुग्रीव को भी बोलते हैं। और कपीश छोटी मात्रा है तो भूरा या बादामी, कपीश छोटी मात्रा है तो भूरा या बादामी। अच्छा, कंफ्यूज नहीं होगे एग्जाम में, एक चीज सीख लोगे तो। कपीश शब्द कैसे बना? कपि प्लस ईश से बना, कपि प्लस ईश बराबर कपीश बन गया। संधि विच्छेद किया, संधि विच्छेद से हमें पता लगता है दीर्घ संधि है, और दीर्घ संधि है तो बड़ा ही होगा, तो कपीश बनेगा। और जब ये कपीश बनेगा तो हम समझ जाएंगे हनुमान जी है। और जब छोटी मात्रा है तब हम बात करेंगे इसमें संधि विच्छेद नहीं है, ये बुरा या बादामी को बोल रहे हैं। कुल वंश होता है, कुल हम वंश को बोलते हैं, और कूल, कूल किनारा बोलते हैं। कूल किनारा, बेला तट सीरा, कूल किनारा हो जाएगा। संधि मैं आपको DENIL CLASSES की App पर करवा चुका हूं। App में जो सबसे सस्ता कोर्स मिलना है वो DENIL CLASSES का मिलना है, सबसे बेस्ट कोर्स DENIL CLASSES का मिलना है। वहाँ संधि अच्छे से तसल्ली से आराम से आपको करवाई है। ये पांच एग्जाम्पल्स इसलिए लिए हैं कि आपके माइंड में वो संधि बैठी रहे, एग्जाम तक बैठी रहे। और इन एग्जाम्पल से भी मैं समझाता रहता हूँ ताकि एग्जाम तक आप अच्छे से आराम से उसको कर सको। जैसे शब्द है शशांक, शशांक कैसे बना? शश प्लस अंक से शशांक बन गया। शश खरगोश को बोलते हैं, अंक लांछन को बोलते हैं, तो शशांक बन गया। अच्छा, शशांक किसको बोलते हैं? शशि, शशांक, मयंक, इंदु, कलानिधि, राकेश, राकापति, रजनी कर, निशा कर बोल सकते हैं, हिमांशु बोल सकते हैं, सिद्धांत सुधांशु बोल सकते हैं, चंद्रमा को बोलते हैं। तो हम देखें शश प्लस अंक शशांक, दीर्घ स्वर संधि हो जाएगी। ऐसे अतिशयोक्ति, अतिशय प्लस उक्ति बराबर अतिशयोक्ति, अतिशय प्लस उक्ति, ए आ के बाद में उ उ आए तो ओ हो जाता है। ये कौन कर रहा है ये चेंजेस? ये क्वालिटी किस में है? ये गुण किस में है? ये गुण तो गुण संधि में है। ए आ के बाद में ई ई आए तो ए, ए आ के बाद में उ उ आए तो ओ हो जाता है, गुण संधि है। स्वैच्छिक, सौ प्लस ऐच्छिक, स्वैच्छिक, सौ प्लस ऐच्छिक, ए प्लस ए आ के बाद में ए आई आए तो ऐ, ओ औ आए तो औ, वृद्धि हो रही है, इंक्रीज हो रहा है, वृद्धि स्वर संधि हो जाएगी। तो सौ प्लस ऐच्छिक से स्वैच्छिक बन जाएगा। ऐसे ही अन्वेषक, अनु प्लस एशक से अन्वेषक बन गया। यवर वाली संधि है, यण संधि है, और जिसमें आधे शब्द बन रहे हैं। अनु प्लस एशक, उ प्लस ए वे बन गया, अन्वेषक बन गया, और ये नए ये आधा रह गया। देखो संधि जब आप अच्छे से जब सीखोगे, जब काफ़ी एग्जाम्पल्स निकालोगे, माइंड में बैठ जाएगा, याद ही नहीं करना पड़ेगा, शब्द देखते ही बता दोगे इसमें तो ये संधि है। ऐसे भावुक, भावुक कैसे बना? भो प्लस उक से भावुक बन गया। कौन सी संधि होगी? ए ऐ ओ औ, ऐ आई औ आओ, कौन सी संधि है? अयादि संधि है। भावुक किसमें बनेगा? विधायक, विनायक, नायक, गायक, शयन, चयन, नयन, कौन सी संधि है? अयादि संधि है।
हिंदी की अच्छे से सारी हमने बात कर ली। देखो ये जो क्लासेज आप देख रहे हो उनको ढंग से जब देखोगे जो आपको मज़ा आएगा और जो चीज़ें सीखने को मिलेंगी, मैं बोलता हूँ कितनी भी बड़ी कोचिंग कर लेना, जो यहाँ से सीखोगे कहीं से नहीं सीखोगे। और जो जितना ज़्यादा एक दिन में सीखा जा सकता है, ये डेली डोज की क्लास ये जो एक दिन में आपको इतना सारा सब कुछ सिखा देती है। इसलिए मैं बोलता हूँ वीडियो जितना ज़्यादा हो सके शेयर किया करें, ताकि जल्द से जल्द और वीडियो आते रहें और चीज़ें मैं आपको प्रोवाइड करवाता रहूँ। One word substitution English की अब बात करते हैं। वन वर्ड भी मैंने आपको काफ़ी कवर करवा दिए हैं। DENIL CLASSES की App पर देखो, वहाँ आपको एक साथ मिलेंगे, मैराथन क्लास वहाँ मिलेगी। One, one word has narrow religious, sorry ये ऐसे हैं, one who has narrow religious views, उसको क्या बोलेंगे? वन हु हैज हो गए, one who has narrow religious views, उसे हम बिगट बोलते हैं, जो कट्टर होता है, एकदम कट्टर, निम्न सोच का आदमी एकदम कट्टर होता है जो। तो one who has narrow religious views is called bigot कहलाता है, वो कट्टर कहलाता है, बिगट कहेंगे। A person who writes the story of another person's life, biographer कहलाता है। जो दूसरों की कहानियां लिखता है, उनकी स्टोरीज लिखता है, उसे हम बायोग्राफर कहते हैं। खुद की लिखा का तो ऑटोबायोग्राफी कहलाएगी। तो a person who writes the story of another person's life is called biographer, उसे हम बायोग्राफर कहेंगे। One who doesn't follow the usual rules of social life, उसे बोहेमियन कहते हैं। One who doesn't follow the usual rules of social life is called bohemian, उसे बोहेमियन कहते हैं, जो फॉलो नहीं करता यूजुअल ऑफ सोशल लाइफ के, सामाजिक जीवन के जो नियम कायदे कानून उनको फॉलो नहीं करने वाला बोहेमियन कहलाता है। कौन सा मीन कहलाता है? बोहेमियन कहलाता है। A person or an organization that borrows money, especially for a bank, जो उधार लेते हैं मनी, उसे हम बोरोवर कहते हैं। क्या कहते हैं? बोरोवर कहलाता है, बोरोवर उसे हम कहते हैं। A person whose handwriting is very beautiful, सुलेखन बोलते हैं, अच्छी हैंडराइटिंग होती है, कैलीग्राफर कहलाता है। क्या बोलोगे? कैलीग्राफर उसे हम बोलेंगे, कैलीग्राफर कहलाता है। One who is always finding fault, कई लोग देखे होंगे जो गलतियां निकालते रहते हैं। जैसे अभी मैंने 40 क्लासेस करवा दी, अभी बीच में तबीयत खराब हो गई, आगे क्लास नहीं आई, कमेंट आने लग गए, सर आप तो पढ़ाओ, पढ़ाई नहीं रहे हो, हम बच्चों का भविष्य खराब कर दिया। ये जो 40 क्लास मैंने आपको करवाई हैं, जो फ्री में करवाई हैं, एक बार मुझे ये बताएं कि इतना आपको और किसने करवा दिया है, कौन सी कोचिंग जो आपको करवा रही है इतना सारा सब कुछ फ्री में करवा रही है, एक बार बताना मेरे को भी। जितना मैंने आपको करवाया है और किसने इतना आपको करवा दिया, खुद सोच कर देखना।
हम जितना ज़्यादा किसी के लिए सही करते हैं, छोटी सी भी बीच में गलती हो जाती है। स्टूडेंट का काम गलती पकड़ना है, ये नहीं देखते कि हमको कितना कुछ दिया गया है, कितना प्रोवाइड करवाया है, वो भूल जाते हैं। तो one who is always finding fault censorious कहलाता है, उसे सेंसोरियस हम कहेंगे। क्या बोलेंगे? सेंसोरियस उसे हम कहेंगे, सेंसोरियस कहलाता है। One who is hundred year old centenarian कहलाता है, उसे हम सेंटेनेरियन कहेंगे, सेंटेनेरियन कहलाएगा। One who is hundred year old is called centenarian. A person और shop that sales equipment for ships, क्या बोलेंगे? चेंडलर कहेंगे। जो शिप्स के लिए, जहाज के लिए सेल्स करते हैं उसे हम चेंडलर कहेंगे। दुकानदार जो होते हैं चेंडलर कहलाते हैं। ये आठ वन वर्ड हमने देखे। मैं आपको बता रहा हूं, आपको इनको वापस बोलना है। जैसे बिगट किसे बोलते हैं? बिगट किसको बोलेंगे? Bigot, one who has narrow religious views, उसे क्या बोलेंगे? बिगट उसे हम बोलेंगे। बायोग्राफर कौन है? बायोग्राफर किसे कहेंगे? A person who writes the story of another person's life is called biographer. ये राइट्स क्यों आया? ए पर्सन सिंगुलर है इसलिए राइट्स आया है। साथ साथ टेंसेज भी देखा करो, उनको भी समझा करो। बोहीमीन, बोहीमीन कौन है? One who doesn't follow the usual rules of social life, सामाजिक जीवन उनके नियम कायदे कानून को नहीं फॉलो करेगा, बोहीमीन है ये तो नहीं करेगा। कौन है? बोहीमीन है। बोरोवर कौन है? A person और an organisation that borrows money, उधार लेती है, specially for a bank, bank से जो उधार ले लेती है उसे हम बोरोवर कहते हैं। कैलीग्राफर कौन है? जो सुलेखक है, सुलेखक is called calligrapher. A person whose handwriting is very beautiful, उसे हम कैलीग्राफर कहेंगे। सेंसोरियस, सेंसोरियस हमेशा गलती निकाल दी है, गलत क्या कर रहा है, सो अच्छाइयाँ भूल जाएंगे, एक गलती है उसको पकड़ लेंगे, ये क्या कर दिया, उसको क्या बोलेंगे? सेंसोरियस बोलेंगे। One who is always finding fault is called censorious. Centenarian कौन है? सेंटेनेरियन किसे कहेंगे? Centenarian. One who is hundred year old is called centenarian. और अंतिम था चेंडलर। ये चेंडलर कौन है? चेंडलर किसे कहेंगे? C H A N D L E R, chandler. A person और shop that sales equipment for ships is called chandler, उसे हम कहेंगे। One word substitution देखें।
वोकेब की बात करते हैं। काफ़ी सारी हमने वोकेब कवर कर रखी है। जो DENIL CLASSES के रेगुलर स्टूडेंट हैं, अच्छे से स्टडी कर रहे हैं, उनकी वोकेब भी अब मजबूत हो रही है, अच्छी खासी वोकेब हो रही है। तो वोकेब की अब बात करेंगे। डिसडेनफुल, डिसडेनफुल किसे बोलेंगे? अवहेलनापूर्ण है जो, उसे डिसडेनफुल बोलेंगे। स्कॉर्नफुल भी बोला जा सकता है। डिसडेनफुल को हम SYNONYMS में बात करेंगे, स्कॉर्नफुल बोल सकते हैं, कंटेम्पचुअस बोल सकते हैं, कंटेम्पचुअस बोला जा सकता है, कंटेम्पचुअस बोल सकते हैं, डिसरेस्पेक्टफुल बोल सकते हैं, डिसरेस्पेक्टफुल बोला जा सकता है, इंसोलेंट बोला जा सकता है, इंसोलेंट बोल सकते हैं। तो स्कॉर्नफुल बोल सकते हैं, कंटेम्पचुअस बोल सकते हैं, डिसरेस्पेक्टफुल बोल सकते हैं, इंसोल्वेंट बोल सकते हैं। और जब विलोम शब्दों की बात करेंगे, ANTONYMS की बात करेंगे, रेस्पेक्टफुल बोल सकते हैं, प्रेजिंग बोल सकते हैं, एडमायरिंग बोल सकते हैं। रेस्पेक्टफुल है, प्रेजिंग है, एडमायरिंग है। अनफेंड, अनफेंड का जो मतलब होता है वो तो एकदम सच्चा जो होता है उसे हम अनफेंड बोलते हैं। अनफ्रेंड नहीं है ये, अनफेंड है। अनफ्रेंड और अनफेंड में दिन रात का फर्क है। तो अनफेंड सच्चा, अनप्रिटेंडेड है जो प्रिटेंडेड नहीं है, अनप्रिटेंडेड बोल सकते हैं, ट्रू बोल सकते हैं, रियल बोल सकते हैं। तो अनप्रिटेंडेड बोल सकते हैं, ट्रू बोल सकते हैं, रियल बोल सकते हैं। ANTONYMS फेंड हो जाएगा, इनसिंसियर हो जाएगा, प्रिटेंडेड हो जाएगा। तो फेंड इनसिंसियर हो जाएगा और प्रिटेंडेड हो जाएगा। रेवेज, बर्बाद कर देना, तबाह कर देना, रेवेज कहलाता है। डिवास्टेट बोल सकते हैं, डिस्ट्रॉय बोल सकते हैं, रूइन बोल सकते हैं, डिसोलेट बोल सकते हैं। तो डिवास्टेट हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा, रूइन बोल सकते हैं और डिसोलेट बोला जा सकता है। ANTONYMS हेल्प हो जाएगा, प्रोटेक्ट हो जाएगा। हेल्प बोल सकते हैं, प्रोटेक्ट बोल सकते हैं। फेलिसिटी, एकदम उत्तम प्रकार का श्रेष्ठ जो होता है उसे हम फेलिसिटी बोल सकते हैं। ब्लिस, जॉय, रेप्चर बोल सकते हैं। ब्लिस, जॉय और रेप्चर बोल सकते हैं। ANTONYMS अनहैप्पीनेस हो जाएगा, अनहैप्पीनेस बोल सकते हैं। सैल्यूटरी का मतलब होता है गुणकारी, एडवेंचरस हो सकता है, प्रॉफिटेबल हो सकता है, प्रो-, प्रोडक्टिव और हेल्पफुल बोल सकते हैं। तो advantageous, profitable, productive, helpful. ANTONYMS damaging हो जाएगा, इंजरियस हो जाएगा, डैमेजिंग, इंजरियस हो जाएगा। पांच वोकेब देखी, पांच IDIOMS और PHRASES की बात करते हैं। इडियम PHRASES भी इंपॉर्टेंट है, दस नंबर हमारे यहाँ से भी बनते हैं।
To be tight lipped, to be tight lipped एकदम टाइट होना एकदम से, मतलब टू कीप क्वाइट, एकदम से चुप रहना, शांत रहना। तो टू बी टाइट लिप्ड का मतलब टू कीप क्वाइट, चुपचाप रहना, शांत रहना। He has been very tight lipped about what happened at the meeting. चुप है, मीटिंग में क्या हुआ किसी को नहीं बताना, मीटिंग में क्या हुआ, टाइट लिप्ड है एकदम, चुपचाप बैठा है, किसी को नहीं बताएगा मीटिंग में क्या हुआ है। एज क्लीन एज मड, मतलब कीचड़ जितना क्लीन है, एकदम क्लीन एज कीचड़ के जितना, मतलब उसको समझा ही ना जा सकता, impossible to understand. As clean as mud, कीचड़ जितना क्लीन है, क्या है समझ में ही नहीं आ रहा, इम्पॉसिबल है समझना ही। His instructions were as clean as mud, जैसे कई कई इंस्ट्रक्शन देते हैं ना, ऐसे कुछ भी बोल देते हैं, ऐसे कुछ भी, तो समझ में नहीं आता है, जाने को बोल रहा है, आने को बोल रहा है, दोनों तरफ हाथ हिला रहा है, तो मतलब समझ में ही नहीं आ रहा। As clean as mud. To draw the line somewhere, to set some limit, line draw कर दी है, जैसे लक्ष्मण रेखा थी, लक्ष्मण ने कर दी, वैसे एक लाइन हो गई, एक लिमिट कर दी, इतनी लिमिट है भाई, इसके बाहर नहीं जाना आपको। तो to draw the line somewhere, to set some limit. I am going to draw the line about working more than 40 hours a week. एक ये लाइन होगी, इतना तो करना ही पड़ेगा भाई साहब, ये आपको इंस्ट्रक्शन दे दिए गए हैं। The man in the street, the ordinary person, उसको क्या बोलेंगे, the man in the street. To win the election she needs to understand what the man in the street wants. मतलब लोग क्या चाहते हैं, जो ऑर्डिनरी लोग वो चाहते क्या हैं आपसे, वो जानना पड़ेगा आपको अगर इलेक्शन जीतना है तो। गाला डे, गाला डे का मतलब एकदम हैप्पी वाले दिन, मस्त वाले, शानदार वाले दिन, उसको क्या बोलेंगे, गाला डे बोलेंगे, a day of great happiness. अच्छा, IDIOMS और फ्रेजेज पहले भी काफ़ी कवर करवाई हैं, पहले भी हमने कवर की हैं, तो उम्मीद करता हूँ आपने अच्छे से ही कर-, कवर करी होगी, उनको भी अच्छे से देखा हो, भूले नहीं हो आप। कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है apple pie odour, apple pie odour, क्या आंसर इसका होगा? Apple pie odour comment box में आप कमेंट करो, जरा पट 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 जल्दी से कमेंट करना आपको। टेंसेज अब देखते हैं, टेंसेज, टेंसेज DENIL CLASSES की ऐप पर कंप्लीट हो गए, काफ़ी अच्छे से शानदार तरीके से मैंने करवाए हैं। एरर ढूंढना है, गलती कहाँ है टेंस में, आपको ये देखनी है। ये गलतियाँ जो हैं वो जब निकलती हैं जब अच्छे से हम चीज़ों को पढ़ते हैं, अच्छे से कवर करते हैं। I found this ring, मैंने ये रिंग प्राप्त की, कहाँ से की? As I dig in the garden, जैसे मैं गार्डन में गड्ढा खोद रहा था तब मेरे को मिली। It looks very old, I wonder whom it belong to. ये तो शानदार मस्त दिख रही थी, ओल्ड दिख रही थी, मेरे को पता नहीं ये किसकी है।
तो I found this ring as I was digging in the garden. Digging कर रहा था जब मिली थी मेरे को गार्डन में, तो I dig in the garden नहीं होगा, I was digging in the garden होगा। ऐसा ही no sooner did the train arrived at the station than the passenger rushed towards it. Did आ गया। I did not play cricket, I did not play cricket. Did के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। जैसे किसी से हम आंसर करते हैं, did you play cricket yesterday, did you play cricket. देखो फर्स्ट फॉर्म में आ रही है डिड के बाद में, लेकिन जब इसका मैं आंसर दूंगा तब मैं सेकंड फॉर्म में दूंगा, did you play cricket yesterday, yes I played cricket yesterday. तो इन चीज़ों का ध्यान देना है। डिड आ गया तो बाद में फर्स्ट फॉर्म आएगी। तो no sooner did the train arrived नहीं होगा, अराइव होगा, यहाँ पे अराइव आएगा। He was extremely annoyed, annoyed हो गया था एकदम, चिड़चिड़ा हो जाना एकदम। When I reported the matter to him and has fired me. तो he was extremely annoyed when I reported the matter to him and fired me होगा यहाँ पे, एंड हैज नहीं आएगा, फायर्ड मी होगा, वर्ब की सेकेंड फॉर्म आएगी। Had I realised that it was a such a long way I would take a taxi. जब मुझे रियलाइज्ड हुआ यार ये तो बहुत लंबा है, तो मैंने क्या किया, मैंने टैक्सी कर ली। तो I would have taken होगा, I would take नहीं होगा, I would have taken यहाँ पे आएगा। India's independence has been the result of sacrifices of many patriots. India की जो स्वतंत्रता है वो क्या है, किस पे डिपेंड थी, जो कई देशभक्त जिन्होंने बलिदान दिया था उन पे, तो वो जाएगा। India's independence was the result of sacrifices of many patriots. इस तरह से ये बनेगा, यहाँ पे वो जाएगा, हैड भी नहीं आएगा। देखो ये जो चीज़ें हैं, अगर टेंसेज में प्रॉब्लम आ रही है, दिक्कत आ रही है, तो जो मैंने आपको ऐप में टेंसेज करवाए हैं उनको अच्छे से देखो, वहाँ पीडीएफ भी आपको मिलेगी, वीडियो क्लासेज मिलेगी, टेंसेज की पीडीएफ मिलेगी, उनको अच्छे से देखो। पिछले साल क्या क्या पूछे गए हैं आपसे, जैसे it is high time वाले मैंने करवाए हैं, अ-, अच्छी अच्छी चीज़ें वहाँ कवर करवाई हैं, उनको देखोगे तो टेंस एकदम दी बेस्ट होंगे, अच्छे होंगे। तो ये hindi English daily dose class 41 हो गई, अच्छे से आपको इनको देखना है। और वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके आप शेयर किया करें, ताकि जल्द आपके लिए वीडियो लाता रहूं और मैं मेहनत कर सकूं। तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना है, लाइक करना है। अगर आप DENIL CLASSES यूट्यूब चैनल पर नए हों, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस करें, ताकि कोई भी न्यू अपडेट आए आपको तुरंत मिले। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो DENIL CLASSES के टेलीग्राम चैनल से आप पीडीएफ भी ले सकते हैं। धन्यवाद।